सभी को नमस्ते। आज मैं आपको लहंगे की कटिंग करना बताऊंगी। झल्लर वाला जो लहंगा होता है वो उसकी मैं कटिंग करना बताऊंगी। वीडियो को पूरा देखना तभी समझ में आएगा। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और बताना कि कमेंट करके आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। झल्लर वाला लहंगा मैं आपको बनाना बताऊंगी। और नॉर्मल साइज़ है तो आप तीन से साढ़े तीन मीटर कपड़ा ले सकते हो। हैवी साइज़ में हमें चार मीटर कपड़ा लेना होता है। ये चार मीटर कपड़ा हमने, ये मेरा चार नहीं है, पौने चार मीटर मैंने कपड़ा ये ले लिया। आगे हम इसकी कटिंग करेंगे। कैसे कटिंग करते हैं वो वीडियो को पूरा देखना। मैं सिलाई करना भी इसी वीडियो में बताऊंगी। कटिंग और सिलाई करना दोनों मैं इसी वीडियो में ही बताऊंगी आपको। और ये लहंगा ज़्यादातर इधर हमारे हरियाणा में रिवाड़ी साइड यादव बहनें पहनती हैं इसको। ये देखो, ये मैंने पूरा नाप के पौने चार मीटर कपड़ा ले लिया है। ये देखो फोर, ये देखो फोर फोल्ड कपड़ा है ये, ठीक है। फोर, ये चार नहीं है, चार से कम है ये, पूरा चार नहीं है क्योंकि मेरे को चार की ज़रूरत नहीं है। ये तो ज़्यादा हैवी साइज़ का नहीं बनाना। और ये हमारी किनारी है, ठीक है। किनारी पे हम निशान लगाएंगे ढाई इंच का। और एक बात और बता देती हूँ, ये एक साइड की किनारी है। किनारी तो आप समझते होगे, सूट में जो अर्ज होता है उसमें ये किनारी से किनारे तक अर्ज नापते हैं। ढाई इंच पे निशान लगा के हम इसको कटिंग करेंगे। ये एक साइड की किनारी है, इसको हम काट लेंगे, ठीक है। दूसरी साइड की किनारी भी हम इसी तरीके से कटिंग करेंगे। ये जो हम लहंगा बनाएंगे इसके कपड़े का अर्ज चालीस से चौवालीस इंच के बीच में होता है। कम अर्ज में जैसे कई बार कपड़े का अर्ज छत्तीस सैंतीस आ जाता है, उसमें नहीं बनेगा ये। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना। दूसरी साइड से भी हम ढाई इंच कपड़ा इसमें से निकाल लेंगे। ये हमारी किनारी का साइड है, जो हमारी किनारी होती है आपको दिख भी रही होगी। ये किनारी का हिस्सा किनारी में से निकाल के, और ये हमारा बच गया थर्टी एट इंच। किनारी निकाल के दोनों साइड से ढाई ढाई इंच, ठीक है। और हम इसमें ऊपर की जो कमर की पेटी लगाएंगे वो निकालेंगे चार इंच, वो निकालेंगे लंबाई में से, अर्ज में से नहीं निकालेंगे वो, ठीक है। जो हमारे कपड़े की लेंथ होती है हम उसमें से निकालते हैं चार इंच कपड़ा। टू फोल्ड करके चार इंच कपड़ा हम इसमें से इस तरीके से चार इंच कपड़ा निकाल लेंगे, ठीक है। ये हमने दोनों कपड़े निकाल के तैयार कर लिए। ये दोनों साइड की किनारी निकाल ली, ये देखो। और चार इंच कपड़ा जिस साइड मैं बैठी हूँ इस साइड से हमने निकाल लिया। मैं थोड़ा सा वैसे ही समझा रही हूँ आपको क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इतना आप समझ जाना।
और एक बात बताती हूँ, मैंने इसकी कुर्ते की वीडियो डाली थी तो बहुत सारी बहनों के कमेंट आए थे। ये मैं बता रही हूँ, आपको ज़रूरत है तो नाड़ा भी यहाँ से निकाल सकते हो। बहुत सारी बहनों के कमेंट आए पड़े थे, दीदी झल्लर वाला लहंगा बताओ, दीदी झल्लर वाला लहंगा बताओ। और मैं इसमें ये बता रही हूँ कि तीन हिस्से कर लेने हैं, जो अब हमने सारा कपड़ा निकाल लिया, जो हमने निकालना था, अब इसके करने हैं हमने तीन हिस्से। ये है हमारा, इसकी लहंगे की लंबाई है थर्टी एट बचा कपड़ा, थर्टी एट बचा है और इसमें लहंगे की लंबाई है हमारी चालीस इंच। ये देखो, तीन फोल्ड कपड़ों में हमने करके ये अलग अलग काट लेने हैं, बराबर बराबर करके। वो आप देखोगे कि आपका तीन हिस्सों में कितना कितना कपड़ा आएगा, ठीक है। ये तीन इंच इंची टेप को ऊपर उठा के ये देखो, ये ढाई इंच कपड़ा है, ये चार है, तो हमें डेढ़ इंच ऊपर से मिलेगा और डेढ़ इंच नीचे से मिलेगा। डेढ़ इंच की पट्टी ऊपर मिलेगी हमें और डेढ़ इंच हमें नीचे मिलेगा। और ये ऊपर तीन इंच इंची टेप को उठा के हम लेंथ नापेंगे तो उसमें एक इंच और प्लस कर लेंगे, क्योंकि जो ऊपर की झालर लगाएँगे उसमें ये भी कपड़ा जाएगा ना, तो हाफ इंच ऊपर की साइड जाएगा, हाफ नीचे की, तो एक इंच करेंगे तो ये चालीस बैठे हमारा, इकतालीस है तो हमारा पूरा कंप्लीट होएगा। अब हमने ये कटिंग कर ली, तो अब हम आपको ये सिल के दिखाएँगे। ये देखो ऊपर की कमर इस तरीके से हमने ये तैयार कर लेनी है। और कपड़े की लंबाई तो ये देखो <clears throat> जोड़ लगा के और ये इस साइड से एक साइड से हमने मोड़ लेना, दूसरी साइड में फोल्ड करके बताऊंगी। और जो <clears throat> जो कमर का हिस्सा लेना, कमर नाप के हमें इसमें दो इंच प्लस कर लेना, ज़्यादा प्लस नहीं करना। जैसे अड़तीस इंच कमर है तो चालीस ये पेटी लेनी है इसकी कमर की, ज़्यादा नहीं लेनी। हमने ये निशान लगा लिया, ये देखो इस तरीके से ये तैयार कर ली। दोनों साइड निशान लगा लेना, निशान नहीं सिलाई लगा लेनी है, दोनों साइड ये हमने सिलाई लगा के तैयार कर ली, ठीक है। और बताती हूँ मैं आपको, हमने ये ले ली साढ़े तेईस चौबीस मान लो, ठीक है। ये हमने इस तरीके से ले लेनी है। और मैंने सिलाई लगाई, वो आपको समझ आ गई होगी इसमें किस तरीके, एक साइड सिलाई लगानी, एक साइड हमने सिलाई नहीं लगानी, वो उसमें अटैच करके फिर इसको ऊपर की साइड फोल्ड करेंगे, ठीक है। मैं खूब अच्छे से समझाने की आपको कोशिश कर रही हूँ, फिर भी कुछ समझ ना आए तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हो। ये देखो, ये हमने जो किनारी निकाली थी, किनारी हमने अंदर की साइड फोल्ड कर दी, ठीक है। ये सफाई वाली किनारी नहीं थी, अगर फिनिशिंग होती तो इसमें इसको चाहे फोल्ड भी नहीं करते आप, ठीक है। ये तीन हिस्से हमने कर लिए, मैं बार बार बता रही हूँ, तीन हिस्से हमने इसके कर लेने हैं। अब हम इसमें लगा, इसमें जो नीचे चुन्नट डालेंगे, और वो चुन्नट ज़्यादा बड़ी नहीं डालनी, अगर बड़ी डालोगे तो आप उसमें पूरी कंप्लीट नहीं कर पाओगे, पहले ही वो जो पट्टी है वो ख़त्म हो जाएगी। ये जो हमने तीन हिस्से करे थे उसकी सिलाई लगाएंगे पहले। जो हमारा कपड़ा बचा था उसको हमने तीन हिस्सों में डिवाइड कर लिया।
ये देखो, इसकी हम सिलाई लगाएँगे। ये वैसे आप सोचोगे कि ये बगैर कटिंग करे भी बना सकते हो। हाँ बना सकते हैं हम इसको बगैर कटिंग करे, लेकिन उसमें चलने में दिक्कत होती है। ये नीचे से हमने थोड़ा सा ये इतनी सिलाई निकाल ली और उसके ऊपर वो जो हमने पट्टी काट रखी है ढाई इंच की, वो रखते हुए धीरे धीरे ये छोटी छोटी चुन्नट बनाएँगे। ज़्यादा बड़ी चुन्नट नहीं बनानी है छोटी छोटी चुन्नट बनानी होती है। ये कपड़ा पूरा नहीं होता फिर, नहीं तो पहले ही ख़त्म हो जाएगा। ये देखो इस तरीके से छोटी छोटी चुन्नट डाल के हम इसको पूरे को कंप्लीट करेंगे और बाद में हम इस पर ये देखो सीधा करके इसके ऊपर एक सिलाई और लगा के फिर हम इसके ऊपर प्रेस करके इनको एक एक प्लेटों को अच्छे से जचा लेना है, ठीक है। ये देखो मैंने भी पहली बार बनाया है ये, मेरे को भी नहीं आता था। इसके ऊपर का कुर्ता तो मैंने डाला था, कुर्ते की सिलाई कटिंग मैंने डाली थी इसमें। ये भी मैंने एक किसी बहन से पूछ के जब भी वीडियो बनाई है इसकी। ये देखो छोटी छोटी चुन्नट डाल के पूरा ये कंप्लीट कर लेना हमने। मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगी आपको इसमें ये, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, क्योंकि इन चीज़ों में टाइम लगता है। अब मैं यहाँ से उतार के मैंने तरीका बता दिया आपको, बस तरीका ही बताना था, आप समझ गए होगे। अब आप बना सकते हो, जिन बहनों को सिलाई आती है उनके लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये देखो इस तरीके से ये हमारी तैयार हो जाएंगी। और ये सिंगल कपड़ा था, ठीक है, ढाई इंच हमने सिंगल कपड़ा लेना है, डबल नहीं लेना। ये देखो इस तरीके से आप थोड़ी सी ढाई लिए तो आप चौड़ी भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। लेकिन मैंने ये ढाई ली और ऊपर जो लगाएंगे वो चार इंच ली। इनको डालते हुए फिर हम ये देखो इस तरीके से अब हम इसके ऊपर सिलाई लगा के दिखा देते हैं आपको, ठीक है। फिर और पूरा कंप्लीट करके ही दिखाएंगे, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। वैसे भी वीडियो पंद्रह मिनट की हो गई। ये देखो, और मैं कम डालती हूँ ये वीडियो क्योंकि मेरा एम्ब्रॉयडरी का काम है, सूटों का बहुत ज़्यादा काम है, कढ़ाई का टाइम नहीं लगता है, तो इसलिए मैं कम डालती हूँ। अगर किसी बहन को कोई भी सूट पे कढ़ाई करवानी है तो मेरी हर वीडियो में नंबर मिलता है आपको, तो उससे आप मेरे से व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हो, ठीक है। ये हमने ये देखो अब इस तरीके से ये जो कपड़ा एक्स्ट्रा है अंदर की साइड पेटीकोट की ये लहंगे की साइड हमने इसको दबाते हुए फिर इसके ऊपर लहंगे वाले कपड़े पे सिलाई लगानी है, ना कि चुन्नट वाले पे, ठीक है। लहंगे वाले कपड़े पे हमने ये सिलाई पूरी कंप्लीट कर लेनी है। और ये कंप्लीट करने के बाद हम आपको ऊपर की पेटी लगाना बताएंगे। वैसे बिल्कुल आसान है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जिन बहनों को नहीं आता बनाना उनके लिए जो काम नहीं आता वो मुश्किल ही होता है। ये देखो ये हमने पूरी प्लेट ये लगा के तैयार कर लिया। अब ये सिलाई उधेड़ी थी, इसको पूरी हम वापस से सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करेंगे। ठीक है, इस सिलाई लगाने के बाद अब हम चलते हैं ऊपर की इसकी पेटी कैसे लगाते हैं। ये हमने सिलाई लगा दी। ठीक है, अगर बनाने बैठो तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। मैंने दामन की तो काफ़ी सारी वीडियो डाल रखी है, इसकी नहीं डाली थी मैंने। ये देखो, ये हमने अपनी कमर के हिसाब से दो इंच प्लस करके इसमें ये कपड़ा ले लेना है। लंबाई में मैंने आपको बता दिया और चौड़ाई में चार इंच और एक साइड से हम पहले ही फोल्ड करके इसको रेडी कर लेंगे, दूसरी साइड से फिर बताएँगे। ये देखो, ठीक है, और इसको हम तीन हिस्सों में बांट देंगे, तीन हिस्से करेंगे हम इसके और उस पर कट का निशान लगा देंगे, क्योंकि जो हमारी ऊपर प्लेट डलेंगी, थोड़ी बड़े साइज़ की डलेंगी, उसमें हमें दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जो ये हमने लहंगा काट रखा है, ये तीन हिस्सों में काट रखा है। देखो, सोलह सोलह इंच पे एक निशान, सोलह पे एक निशान, ठीक है, तो तीन हिस्सों में हो गया ये। तो फिर हम जो हमने ये तीन हिस्सों में पेटीकोट काट रखा है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जैसे हमने सोलह इंच के अंदर एक हिस्से को कवर कर लेना है, तो बराबर बराबर प्लेटें आएंगी, बिल्कुल छोटी बड़ी नहीं होंगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और ये देखो, हमने ये ये जो नीचे की पट्टी रखी है वो किस तरीके से रखी है, जो ऊपर की साइड का हिस्सा है वो सीधा है और यहाँ से थोड़ा सा उधेड़ लेना है, ठीक है। ऊपर का साइड जो रखा है पट्टी का, कमर पट्टी का, तो वो सीधा साइड रखा है, ठीक है। फिर वो पलट के आ जाएगी ऊपर, आपको मैं दिखाऊंगी जब भी समझ में आएगी। देखो, ठीक है, यहाँ यहाँ से हमारा एक हिस्सा है, तो सोलह इंच के अंदर अंदर इतना हमारा कवर होना चाहिए, क्योंकि तीन हिस्सों में ये लहंगा है और तीन हिस्सों में ये पेटी कर ली हमने, जो कमर की पेटी है वो कर ली हमने। ये देखो, ये ये जो प्लेटें आएंगी वो थोड़ी बड़े साइज में आएंगी, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये देखो, ये बहुत फिनिशिंग से डालनी होती है आपको, बिल्कुल सेम साइज़ की, कम से कम ये आधा इंच की एक प्लेट डालनी होगी आपको, तभी आपका पूरा सोलह इंच तक कवर हो जाएगा। और जो नीचे की पट्टी है आपको समझ में आ गई होगी। जो हमारे उधर हरियाणा में दामन पहनते हैं, दामन की, कुर्ते की, चुंदड़ी की, मैंने हर वीडियो डाल रखी है अपने चैनल पे, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है उन वीडियो का, दामन वाली का। ज़्यादातर उधर हमारे रोहतक भिवानी में बहुत ज़्यादा चलते हैं वो दामन, तो मैंने दामन की डाल रखी है, उसकी चुंदड़ी, कुर्ते सब की बहुत अच्छे से समझा रखी है।
और मैंने ये जो इस लहंगे के ऊपर कुर्ता डालती हैं, उसकी भी वीडियो डाली थी तो उसी के नीचे बहुत ज़्यादा कमेंट आए पड़े हैं। क्या दीदी ये बताओ आप इसके लहंगा बताओ, झल्लर वाला। तो इसलिए मेरे को आज ये वीडियो डालनी पड़ी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और लाइक करना, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब, लाइक के इनके कोई पैसे नहीं लगते। ये देखो हमने सोलह इंच पे निशान लगाया था, वहीं तक हमने ये कवर कर लेनी है। अभी दिखाती हूँ आपको। ये देखो बिल्कुल वहीं पे आके मिला हमारा निशान। तो अब आपको कोई दिक्कत नहीं होएगी। इस तरीके से अगर आप वैसे अंदाजे से लगाओगे तो कहीं पे चौड़ी कहीं पे कम ऐसे हो जाएगी, लेकिन इस तरीके से आप लगाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होएगी आपको। ये देखो इस तरीके से। अब हमने बीच का हिस्सा ले लिया पट्टी का भी और लहंगे का भी, ठीक है। और ये हमने पूरी लगा के, ये देखो आप देख सकते हो प्लेटों में कितनी फिनिशिंग है, लगा के कंप्लीट कर लिया। और अब इसकी सिलाई लगाएँगे हम। ये ऊपर की ये देखो, ये इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि कैसे हमने इसको पट्टी को रखा था और कैसे अब इसको देखो ऊपर की साइड पलट के ले आए। और ये सिलाई कंप्लीट करने के बाद हमारा लहंगा बिल्कुल रेडी हो जाएगा। कोई भी काम करो तो उसको फिनिशिंग से करो, ऐसे नहीं क्या जैसी सिलाई लगे लगने दो, नहीं थोड़ा बहुत कोई दिक्कत हो जाए तो उसको उधेड़ के दोबारा कर सकते हो आप। ये अच्छे से धो के प्रेस से खूब अच्छा जच जाएगा ये लहंगा। ये देखो, क्योंकि सिलवट आई पड़ी है इसमें बहुत सारी। ये जो नेफा मोड़ना है ये बहुत सफाई से मोड़ना है, इसमें कहीं पे भी कोई झोल नहीं आना चाहिए। और फिर भी कुछ आपको समझ ना आए तो कमेंट करके पूछ सकते हो। ये कमर की पट्टी पे हमने सिलाई लगा के पूरी कंप्लीट कर ली। और जो हमने थोड़ी सी सिलाई निकाली थी उसको दोबारा से हम लगा देंगे और हमारा लहंगा बिल्कुल बन के रेडी है। देख सकते हो आप। ये सिलाई लगानी है बस जो हमने उधेड़ी थी। ये देखो, ठीक है। और ये देखो हमारा लहंगा बिल्कुल बन के तैयार है। बताना आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, ये दिखाती हूँ मैं आपको। और मेरी वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत धन्यवाद।